हेलो दोस्तों, tricks for all students में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज की इस video में हम Delhi through the ages की Unit 3 का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है शाहजहानाबाद, इसको कवर करेंगे। देखिए दोस्तों, आपकी ये यूनिट है Delhi through the ages की यूनिट थर्ड, जिसमें आपको पढ़ना है दिल्ली सोलहवीं से सत्रहवीं शताब्दी तक। इस ये चैप्टर का आपका नाम है, ये यूनिट का नाम है दिल्ली सोलहवीं से सत्रहवीं शताब्दी तक। और इसमें आपको दो चीज़ें पढ़नी है मेनली, एक हुमायूं का मकबरा और एक है शाहजहानाबाद। तो हुमायूं का मकबरा इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, हो सकता है आ जाए क्वेश्चन, लेकिन उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट है वो आपकी इस यूनिट में वो है शाहजहानाबाद। और इससे एक क्वेश्चन कन्फर्म में आएगा, दो भी क्वेश्चन आ सकते हैं। कई बार होता है जो क्वेश्चन नंबर लास्ट वाला दसवां होता है जिसमें चार ऑप्शन दिए जाते हैं, तो उसमें भी इस इसे दे दिया जा सकता है। तो मतलब एक या दो क्वेश्चन कंफर्म है इससे बनना, तो प्लीज़ video को देख लेना पूरा तरह, ताकि सारी बातें आप समझ में समझ सकें। इससे पहले वाली video में मैंने आपको इसका एक क्वेश्चन बताया था और एक आंसर बताया था, यहाँ पे आपको दिख भी रहा होगा। आज हम इसको काफ़ी अच्छे से समझेंगे, जो कि आप जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। तो शाहजहानाबाद, शाहजहानाबाद को मैं थोड़ा अच्छे से समझा देता हूँ आपको। देखिए दोस्तों, ये जो पुरानी दिल्ली का ये जो मेन मेन जो एरिया है, जैसे कि लाल किला हो गया, जैसे कि लाल किला, चांदनी चौक और फिर जामा मस्जिद वगैरह का जो आसपास का एरिया है, इस साइड जाएंगे जामा मस्जिद आपको दिखेगी। तो मतलब ये जो कुल मिलाकर ये जो एरिया है, चांदनी चौक, लाल किला, जामा मस्जिद, यही है शाहजहानाबाद। ठीक है, मुग़ल शासक जो शाहजहाँ था उसने आगरा से अपनी राजधानी को हटाकर दिल्ली में शाहजहानाबाद के रूप में स्थापित किया था। मतलब एक शहर बनवाया था शाहजहानाबाद, और यही शाहजहाँ ने अपनी राजधानी इसी को बनाया था। मुग़ल मुग़ल वंश की राजधानी शाहजहाँ शाहजहानाबाद को ही बनाया गया था। हालांकि आज हम इसे लाल, यहाँ पे जो शाहजहानाबाद का जो एरिया है, इसे हम अलग-अलग पार्ट में देखते हैं। जामा मस्जिद, लाल किला, चांदनी चौक, अलग-अलग पार्ट में हम पुरानी दिल्ली के नाम से भी जानते हैं। तो टोटल मैं आपको बस यही समझा रहा हूँ, ये जो चांदनी चौक, ये जो लाल किला और ये जो ये जामा मस्जिद का ये जो एरिया है, यही है शाहजहानाबाद। इसी को एक राजधानी के रूप में बनाया गया था, एक नगर के रूप में बनाया गया था, शाहजहाँ के द्वारा बनवाया गया था। यहाँ पर एक बात और समझाऊंगा। देखिए दोस्तों, जो किले वगैरह हुआ करते थे, जो राजा महाराजाओं के द्वारा जो हमेशा ही किले बनवाए कर बनवाए जाते थे पहले, तो उसमें क्या होता था, वो पूरा का पूरा एक नगर होता था। देखिए ऐसा होता था, जैसे कि मान लो ये ये जो गोला है उसे आप दीवार के रूप में समझो कि चारों तरफ से इतना ज़्यादा एरिया को घेर लिया। घेरने का मतलब है सुरक्षा प्रदान करना, और ये एक किला बड़ा बड़े रूप में से एक किला कह दिया जाता था। लेकिन इस किले के अंतर्गत कई सारी चीज़ें होती थी, इस नगर में कई सारी चीज़ें होती थी, जैसे कि राजा के लिए अपना एक अलग बड़ा सा महल हुआ करता था, राजा के लिए कई सारे स्पेशल बहुत सारी जगहें हुआ करती थी, लेकिन साथ में ही आम लोगों के लिए भी बहुत सी चीज़ें हुआ करती थी, और राजा के जो खास लोग थे उनके लिए भी बहुत सारी चीज़ें इस क्षेत्र में हुआ करती थी। तो इस हिसाब से कहा जाए तो ये जो किले वगैरह होते थे, ये कई किलोमीटर के दायरों को अपने अंदर में समेट लेते थे और ये जो किले थे वो अपने आप में एक नगर, एक नगर बन जाते थे, एक शहर बन जाते थे। तो कई सारे नगरों नगरों की नगर हम ऐसे ही देखते हैं कि पूरी तरह एक किले के रूप में स्थापित किया जाता था पहले। शाहजहानाबाद सभी नगरों में काफ़ी बड़ा था दिल्ली के, तो इसे अभी हम काफ़ी गहराई से समझेंगे, आगे की बातें आपको समझ में आएंगी। थोड़ा सा समझाऊं यहाँ पर तो अभी आप पढ़ेंगे तो आप समझेंगे कि जो ये जो यमुना नदी है इसके किनारे पर ये बसा है, ये शाहजहानाबाद स्थापित किया गया था। ठीक है, किनारे पर इसे एक सुरक्षा प्राप्त हो जाती है यमुना नदी से कि कोई भी अगर आएगा आक्रमण करने तो उससे पहले नदी पार करनी पड़ेगी, तभी वो आक्रमण कर सकता है, अदरवाइज़ मुश्किल होगी आक्रमण करना। तो ये एक सुरक्षा प्रदान करता है। ये एक ऊंचाई का एरिया है, चट्टानी एरिया है। ठीक है, ये जो एरिया है चट्टानी एरिया है एक दिल्ली का, अरावली श्रृंखला पर्वत का ये एरिया माना जाता है और इसी इसके किनारे यहीं पर दिल्ली मतलब शाहजहानाबाद बसा था और ये यमुना नदी थी। तो यहाँ तक आपको काफ़ी बातें समझ में आई होंगी, आगे की बातें आप समझ पाएंगे अब। तो चलिए दोस्तों अभी रीड करते हैं क्या चीज़ें कैसे हैं। तो देखिए शाहजहानाबाद, तो शाही राजधानी शाहजहानाबाद का निर्माण मुगल सम्राट शाहजहां ने सोलह सौ उनतालीस से सोलह सौ अड़तालीस के बीच करवाया था, जो एक बड़े भूभाग में यमुना नदी के तट के साथ फैला हुआ है। सिंपल सी बात है, ये मैंने आपको समझा ही दिया कि जो शाहजहानाबाद था उसे राजधानी के रूप में स्थापित किया गया था, उसे बनवाया गया था मुगल शासक शाहजहां के द्वारा। ठीक है, ये उसका टाइम पीरियड था, सोलह सौ उनतालीस में शुरू किया गया था, सोलह सोलह सौ अड़तालीस में बनकर तैयार हो गया था शाहजहानाबाद। ये कहाँ पर स्थित है? तो ये बड़े भूभाग पर स्थित है यमुना नदी के तट पर। अरावली श्रृंखला का अंतिम छोर दिल्ली का रिज है। रिज मतलब चट्टान होती है, जो कि नगर को यमुना नदी के कटाव से प्राकृतिक सुरक्षा प्रदान करने में समर्थ है। मतलब सिंपल सा है कि जो दिल्ली है, ये जो शाहजहानाबाद है, दिल्ली नहीं, ये ये जो शाहजहानाबाद है, लाल किले वगैरह का जो ये एरिया है, ये अरावली श्रृंखला की चट्टानों पर स्थित है। ठीक है, दिल्ली का अंतिम छोर थोड़ा सा समझ सकते हो क्योंकि फिर नदी शुरू हो जाती है, चट्टानी एरिया खत्म हो रहा है, फिर नदी शुरू हो रही है। तो यहाँ पर ये स्थित है और इस नदी के कारण इसको एक प्राकृतिक सुरक्षा मिल जाती है। इस प्रकार प्रभावशाली ऊंची स्थिति, चट्टानों के लिए पत्थर की खदानें और जल आपूर्ति के लिए नदी का पानी, इन सभी संयुक्त कारकों ने शाहजहां को अपने अपने अप, अपनी राजधानी बनाने के लिए आकर्षित किया और इसने वस्तुतः शेर शाह और फिरोज शाह के शहरों को अपने में समाहित कर लिया। तो पहले फिरोज शाह और शेर शाह वगैरह ने भी जो भी नगर वगैरह स्थापित किए थे तो उन सभी नगरों को भी आपस में इस शाहजहानाबाद में अपने आप में मिला लिया गया था। मतलब शाहजहानाबाद काफ़ी बड़ा था। अब यहाँ पे सिंपल सी बात समझिए कि कि शाहजहानाबाद स्थापित करने के लिए, ये जो शाहजहानाबाद शहर था इसको स्थापित करने के लिए यही एरिया, जो चांदनी चौक का एरिया है, लाल किले वगैरह का ये जो एरिया, यही एरिया क्यों चुना गया? तो इसे एक प्राकृतिक सुरक्षा मिल जाती थी यमुना नदी के द्वारा, तो एक चीज़ ये अच्छी थी। इसके अलावा यमुना नदी से काफ़ी ज़्यादा पानी मिल जाता था। इसके अलावा पत्थर बहुत थे, क्योंकि पत्थरों की आवश्यकता होती है, चट्टानों की आवश्यकता होती है, ताकि चट्टानें काट कर पत्थर बनाकर महल वगैरह तैयार किए जा सकें आसानी से। अगर हम पत्थर बहुत दूर से मंगाएंगे तो उसमें काफ़ी टाइम लगेगा, खर्चा लगेगा और मुश्किल होगी। तो चट्टान वगैरह काफ़ी आसानी से मिल रही थी, पत्थर वगैरह काफ़ी अच्छे से आसानी से मिल जाते थे। तो ऊंची स्थिति भी थी, बाढ़ वगैरह भी नहीं आ सकती, भाई ऊंचे आप ऊंचाई पर बैठे हो, है ना, तो बाढ़ वगैरह भी नहीं आ सकती। तो काफ़ी चीज़ों ने आकर्षित किया शाहजहानाबाद को स्थापित करने के लिए, ठीक है। शाहजहाँ जो था वो आकर्षित हुआ इसी एरिया में अपनी नगर को बसाने के लिए। दिल्ली को चुनने का कुछ अन्य कारण भी था, जैसे कि यह शाही नगर के रूप में प्रतिष्ठित था और लगभग 300 सालों तक मुस्लिम शासकों की राजधानी के रूप में उपयोगी रहा। इसने धार्मिक केंद्रों में पवित्रता की आभा भी प्राप्त की थी। देखिए दोस्तों, अगर हम बात करें तो दिल्ली को चुनने का कुछ तो मैंने आपको रीज़न बता दिया कि यहाँ पे जल आसानी से मिल रहा था, ऊंची स्थायी पर था और काफ़ी अच्छी एक सुरक्षा मिल जाती थी। तो ये सारे कारण थे जिसने शाहजहाँ को आकर्षित किया कि वो इसी स्थान पर अपनी राजधानी को स्थापित करे। लेकिन फिर भी दिल कुछ अन्य कारण ये थे कि ये जो ये जो दिल्ली थी, ये जो दिल्ली का एरिया था या ये जो दिल्ली रही थी वो कई 300 सालों से लगभग मुस्लिम शासकों की राजधानी रही थी। अगर हम सल्तनत टाइम की बात करें तो दिल्ली को ही तो उन्होंने राजधानी बनाया था। तो सल्तनत टाइम पर हम देखते हैं कि मुस्लिम शासकों की ये एक राजधानी एक लंबे समय तक रही थी, इसीलिए दिल्ली को राजधानी के रूप में चुना गया। एक कारण ये भी था, ठीक है। इसके अलावा धार्मिक रूप में भी ये प्रसिद्ध हो रहा था क्योंकि यहाँ पे फिर कुतुब मस्जिद वगैरह बनाई गई थी। तो इस तरह दिल्ली को राजधानी के रूप में शाहजहानाबाद के रूप में स्थापित किया गया था मुगल शासकों के द्वारा। यहाँ पे आपने सामान्य बातें समझ ली, एक कॉमन अंडरस्टैंडिंग आपको आ गई होगी। अब अभी थोड़ा और गहराई में जाते हैं। गहराई में जितना जा रहे हैं उतना आपको समझ में आ रहा होगा, समझ में आएगा तो आप ज़्यादा अच्छे से लिख पाएंगे सारी बातें। मुगल बादशाह शाहजहां ने अपनी राजधानी का स्थानांतरण आगरा से दिल्ली करने के लिए दिल्ली में एक किले और एक नए नगर का निर्माण करवाया और उसका नाम शाहजहानाबाद रखा गया। वर्ष 1642 में नवरोज के दिन शाहजहानाबाद का उद्घाटन किया गया था। शाहजहानाबाद का क्षेत्र अब पुरानी दिल्ली के रूप में जाना जाता है। लाल किला, जामा मस्जिद जैसे भव्य स्मारक इसमें विद्यमान हैं, ठीक है। ये जो शाहजहानाबाद था उसमें जामा मस्जिद, लाल किला, ये सारी चीज़ें आती हैं। और आगरा पहले राजधानी थी मुगलों की, उसको स्थानांतरित करके शाहजहां ने दिल्ली में शाहजहानाबाद के नगर के रूप में इसको स्थापित किया, ठीक है।
शाहजहां, ये जो ये जो शाहजहानाबाद था, इसको, इसमें बहुत मतलब इसे कैसे डेकोरेट किया गया था, इसे मतलब कैसे डिज़ाइन किया गया था, तो इसमें किले वगैरह अलग से बनाए गए थे, साथ में मस्जिद वगैरह अलग से और नगर भी अलग से बना दिए गए। कई बार क्या होता था कि सबको जोड़कर एक दीवार खींच दी जाती थी, लेकिन नहीं, अपने आप में ये क्या बन गया। देखिए मतलब कहने का ये जैसे कि पहले क्या होता था कि किले के अंदर ही सब कुछ मस्जिद वगैरह सब बना दी जाती थी। यहाँ पर जो लाल किला बनाया था उसमें बहुत सारी चीज़ें थी, लेकिन लाल किले के बाहर भी बाज़ारों की व्यवस्था की गई थी। लाल किले के बाहर यहाँ पे मस्जिद वगैरह, जो कि भारत की सबसे बड़ी मस्जिद मानी जाती है जामा मस्जिद, वो भी थी। तो समझिए बात को यहाँ पर किस तरह का ये नगर बसाया गया था। सोलह सौ उनतालीस में शाहजहानाबाद की नींव शुरू की गई थी। यहाँ लाल किले का निर्माण कराया गया। लाल किला राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली के केंद्र में स्थित है और यह राजधानी का सबसे बड़ा स्मारक है, जिसमें कई संरचनाएँ और संग्रहालय हैं। मतलब लाल किले के अंदर कई सारी संरचनाएँ बनी हैं, कई सारी चीज़ें लाल किले के अंदर बनी हुई हैं। यहाँ सिंपल सी बात है, आपको समझ में आ गया। शाहजहां के दौरान दिल्ली की वास्तुकला को दिल्ली में मुगल वास्तुकला के क्षेत्र में सबसे प्रमुख माना जाता है। वास्तुकला में शाहजहां की भागीदारी किसी भी अन्य मुगल बाद सम्राट की तुलना में कहीं अधिक थी। शाहजहां ने कई महल, इमारतें और किलों का निर्माण किया था। मस्जिदों, उद्यानों, जो बाग वगैरह होते हैं, बाग बगीचे, बाजारों, सराय, सराय मतलब जहाँ पर यात्री ठहरते हैं, मकानों और अभिजात वर्ग द्वारा प्रदान किया गया था। अभिजात वर्ग मतलब होता है जो अमीर वर्ग था, जो रईस वर्ग था। देखिए दोस्तों, ये जो शाहजहां था, इसके टाइम पर जो वास्तुकला थी वो वो मुगल सम्राट मुगल साम्राज्य की सबसे उत्कृष्ट या सबसे प्रमुख वास्तुकला मानी जाती है। क्योंकि शाहजहां काफ़ी इंटरेस्टेड इंटरेस्टेड मैन था, जो वास्तुकला में काफ़ी इंटरेस्ट लेता था और इसके द्वारा, इसके टाइम पर काफ़ी ज़्यादा इमारतें भारत में बनवाई गई थी। वास्तुकला का मतलब होता है वो तकनीक, इमारतें बनवाने से संबंधित जो तकनीक है उसे वास्तुकला कहा जाता है। ठीक है, वास्तुकला आर्किटेक्ट आर्किटेक्चर वगैरह कहा जाता है। तो वास्तुकला के क्षेत्र में शाहजहां की जो भागीदारी थी वो बहुत ज़्यादा थी। ताजमहल भी इसी के द्वारा बनवाया गया था, लाल किला भी, तो काफ़ी बड़ी बड़ी चीज़ें इसने बनवाई थी। लाल किले के अलावा लाल किले के अलावा शाहजहां ने दिल्ली में जामा मस्जिद का निर्माण कराया। जामा मस्जिद भारत की सबसे बड़ी मस्जिद है और इसमें दो हज़ार सॉरी बीस हज़ार से ज़्यादा लोग एक साथ नमाज पढ़ सकते हैं। शाहजहांबाद शाहजहानाबाद की वास्तुकला निश्चित तौर पर प्रेरक थी, जिससे यह विश्व के सबसे प्रसिद्ध शहरों में से एक बन गया था। इसे आज पुरानी दिल्ली के नाम से जाना जाता है। ठीक है, आज हम देखते हैं ना पुरानी दिल्ली, तो पुरानी दिल्ली के नाम से ही शाह शाहजहानाबाद ही याद आता है, चांदनी चौक का एरिया याद आएगा, लाल किला याद आएगा, जामा मस्जिद, ये पुरानी दिल्ली ही याद आएगी आपको। ठीक है, इसे आज हम पुरानी दिल्ली कह देते हैं।
दिल्ली के सुल्तानों अथवा अपनी उपमहाद्वीप, उपमहाद्वीप का मतलब भारत, जो पूरा का पूरा जो भारत है, जिसमें पाकिस्तान वगैरह भी मिला लो, नेपाल, पाकिस्तान सब कुछ मिला के उसे हम उपमहाद्वीप कहते हैं। तो दिल्ली के सुल्तानों अथवा उपमहाद्वीप के किस किन्हीं भी अन्य शासकों द्वारा पूर्व स्थापित किसी भी नगर से शाहजहानाबाद का क्षेत्रफल काफ़ी अधिक था। देखो, जो दिल्ली के सुल्तान थे, जितने भी सुल्तान भारत में आए थे उस समय सल्तनत बन रही थी भारत में, तो उन सब के हिसाब से देखा जाए तो ये जो नगर स्थापित किया गया था शाहजहानाबाद, ये भारत में किसी भी अन्य शासक के द्वारा स्थापित किया गया नगर की तुलना में उस समय सबसे बड़ा था। जैसे कि आपने तुगलकाबाद पढ़ा, आपने फिरोजाबाद पढ़ा, ये सारे नगर स्थापित किए गए थे अलग-अलग शासकों के द्वारा, लेकिन शाहजहानाबाद उन सभी से क्षेत्रफल में अल बड़ा था काफ़ी। तो यहाँ तक सामान्य बातें हैं, आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी, इतना याद कर लीजिए। सामान्य बातें जितना याद हो पा रहा है, समझ में आ रहा है उतना समझिए। देखिए नॉर्मली क्वेश्चन आता है कि डायरेक्टली वो पूछता है कि नगर योजना बताइए, कई बार डायरेक्टली क्वेश्चन आ जाता है कि शाहजहानाबाद की नगर योजना बताइए, या फिर कई बार डायरेक्ट क्वेश्चन आता है कि आपको शाहजहानाबाद की कि आपको बताना होता है कि शाहजहानाबाद किस तरह से मुगलों की शाही विचारधारा को दर्शाता है। तो सारी ही बातें आपको लिखनी होंगी, ठीक है। तो यहाँ पे नगर योजना की बात कर लेते हैं कि आखिर ये किस तरह से डिज़ाइन किया गया था, इसकी दीवारें कैसी थी, इसका महल कैसा था, हल्का हल्का ये सारी बातें कर लेते हैं जिससे कि शाहजहानाबाद पूरा हो जाएगा। नगर योजना देख लेते हैं क्या प्लानिंग करके नगर वगैरह बनाया गया था। नगर की प्राचीर तथा द्वार, जो गेट वगैरह है इसको समझिए, और द्वार ये प्राचीर मतलब जो दीवार होती है, तो नगर की प्राचीर और अथवा द्वार। नगर तीन दिशाओं में मजबू से मजबूत दीवारों से किलाबंद था तथा चौथी दिशा पूर्वी दिशा अंशतः दीवार से किलाबंद थी। देखिए दोस्तों, जो अगर हम तीन दिशाओं की बात करें तो ये जो तीन दिशाएं थी किले की, कि नगर जो था, नगर पूरा का पूरा जो ये जो नगर था उसकी तीन तरफ से उसे घेरा गया था, ठीक है, पूरी तरह दीवार से पूरी तरह वो घेरा गया था। लेकिन जो चौथी पूर्वी दिशा थी उसमें वो पूरी तरह घेरा नहीं था, उसमें थोड़ा सा खुला था रास्ता, हालांकि वो बंद हो जाता था फिर खुलता था, बंद, ऐसा सिस्टम था। लेकिन अंशतः यहाँ पे पूरी दीवार की व्यवस्था नहीं थी पूर्वी दिशा में। प्रमुख प्रवेश मार्ग साम्राज्य के महत्वपूर्ण स्थानों तथा क्षेत्रों की दिशाओं का संकेत करते थे, जैसे लाहौरी द्वार, कश्मीरी द्वार, अजमेरी द्वार, अकब अकबराबादी द्वार इत्यादि। देखिए दोस्तों, अब द्वार की बात करें ना, गेट की, तो गेट भी बहुत है। जैसे कि आपने कश्मीरी गेट का नाम सुना होगा, लाहौरी गेट हो गया, अजमेरी गेट। तो लाल किले के अंदर हम बहुत सारे गेटों के नाम सुनते हैं। ये जो शाहजहानाबाद का एरिया था, यहाँ पर हम बहुत सारे गेट सुनते हैं, ठीक है, कश्मीरी गेट वगैरह, ये सारे शाहजहानाबाद के ही इलाके में हमें देखने को मिलते हैं।
तो हमने देख लिया यहाँ पे नगर की प्राचीर दीवार को और द्वार को समझा, गेट बहुत सारे हैं। अब महल की गढ़ी को समझ लेते हैं। महल गढ़ी का मतलब है महल, महल की बात हो रही है डायरेक्ट। अब ये जो महल था लाल किला, इसकी बात कर रहे हैं। शाहजहाँ की महल गढ़ी, जिसे किला मुबारक कहा जाता था, एक अति शक्तिशाली संरचना थी जिसे पूरा करने में नौ साल लगे। फ्रांसीसी यात्री बर्नियर के अनुसार यह पूर्व का संभवतः संसार का सबसे भव्य महल था, मतलब एशिया का। पूर्व का मतलब यहाँ पर एशिया है, क्योंकि ये पश्चिम में रहता था बर्नियर, यूरोप में, तो ये कह रहा है कि जो एशिया वगैरह का एरिया है वहाँ पर सबसे अच्छा महल शाहजहानाबाद ही है, या लाल किला है, लाल किला वो कह रहा है। महलगढ़ी की दीवार लगभग तीन किलोमीटर तक फैली है तथा लगभग 124 एकड़ भूमि को घेरती है, जो आकार में आगरा के किले से दोगुना है। देखिए दोस्तों, अगर हम महल की बात करें, ये जो नगर था शाहजहानाबाद, इसका एक बड़ा हिस्सा था महल। क्या महल का नाम था किला मुबारक, जिसे नॉर्मली लाल किला कहा जाता है। ठीक है, हम लाल लाल किले के नाम से जानते हैं, लेकिन लाल किला का असली नाम किला मुबारक है। तो किला मुबारक जो है, ये लाल किला, ये एक काफ़ी बड़ी संरचना है, काफ़ी शक्तिशाली संरचना है। बर्नियर ने कहा था कि ये जितना भी एशिया वगैरह का एरिया है उन सब में सबसे भव्य महल है। ठीक है, यहाँ सामान्य बातें आपको समझ में आ गई। इसके अलावा ये जो महल है, इसकी दीवारें जो हैं तीन किलोमीटर तक फैली है। महल की बात हो रही है, सिर्फ लाल किले की बात हो रही है। शाहजहानाबाद एक बड़ा स्ट्रक्चर है, लाल किला शाहजहानाबाद के अंदर है, ये समझिए। इसकी भूमि ये है, आप यहाँ थोड़ा सा याद कीजिए इसको बस, ता, ताकि आप अपना आंसर लिख सकें। समझ में आ गया तो याद हो ही जाएगा। महल गढ़ी के प्रधान भवन, गढ़ी मतलब एक गढ़ समझ लो, महल ही होता है, गढ़ी मतलब भी एक शिविर होता है। ठीक है, तो इसमें कंफ्यूज मत हो, अगर समझ नहीं आ रहा तो इसे रटो। महल गढ़, गढ़ी मतलब गढ़ी के प्रधान भवन का मतलब है कि अभी जो महल था इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें स्थापित थी, इसे समझिए। जो लाल किला था उसके अंदर क्या-क्या था। गढ़ी का अंदरूनी भाग दो आयताकार आयताकारों में विभाजित था। देखिए, जो गढ़ी का अंदरूनी भाग था वो दो आयताकार, आयताकार मतलब एक रेक्टेंगल की शेप का विभाजित था। ठीक है, एक मान लो ये पूरा किला था, लाल किला, इसका जो भाग है वो ऐसे रेक्टेंगल की शेप में बटा हुआ था, दो भाग। बाजार का संपूर्ण पूर्वी भाग हरम तथा व्यक्तिगत कमरों से घिरा था। जो पूर्वी भाग था उसमें हरम था, हरम मतलब जहाँ महिलाएं रहती थी, जो शादीशुदा, जो वाइफ्स हुआ करती थी राजाओं की, वो राजा की जो शाहजहाँ वगैरह है या जो भी राजा था मुगल सम्राट, उसकी वाइफ वगैरह रहती थी हरम में। ठीक है, और व्यक्तिगत कमर कमरे हुआ करते थे, पर्सनल जो कमरे थे वो हुआ करते थे पूर्वी हिस्से में, महल के पूर्वी हिस्से में। इस समूह में, ये जो पूर्वी हिस्सा था, इस समूह में बड़ी संरचनाएं रंग महल थी, रंग महल थी। रंग महल के उत्तर में आरामगाह शयनागार था, ठीक है, आरामगाह स्थल था।
दीवान खास रंग महल के नज़दीक था। ये काफ़ी खास एक भवन हुआ करता था। यह निश्चित ही शाहजहानाबाद के सर्वाधिक महत्वपूर्ण व अलंकृत भवन था। यह बहुमूल्य रत्नों के जड़ाई जड़ाई कार्य से सुसज्जित था। केवल चुनिंदा सामंतों को ही इस भवन में प्रवेश की अनुमति थी। देखिए, काफ़ी दीवान खास का मतलब है कि खास लोग ही शाहजहां से यहाँ पर मिल सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा सुंदर इसको डेकोरेट किया गया था। एक मीटिंग रूम कह सकते हो आप इसको, जो इतना अच्छे से डेकोरेट किया गया था कि लोग आएँ तो यहाँ पे मोहित हो जाएँ पूरी तरह। तो भाई राजा था वो, तो राजा के लिए एक महल स्थापित बनाया गया था कि दीवान खास, जहाँ पर राजा खास ही लोगों से, सिर्फ जो बहुत ज़्यादा खास थे उन्हीं से मिलता था। इसमें कारखाने, अस्तबल, भंडार गृह, राजकोष, टकसाल और शस्त्रागार, जो शस्त्र वगैरह रखने का जो इस व्यवस्था होती है वो सब था। इस प्रकार महलगढ़ी नगर का लघु रूप था। मतलब आप यूँ समझ सकते हैं, ये जो लाल किला था वो नगर का जो पूरा का पूरा नगर है, नगर मतलब देखिए जो पूरा का पूरा शाहजहानाबाद था उसका छोटा रूप था। छोटा रूप का मतलब कि शाहजहानाबाद के अंदर हम एक शहर में आप क्या देखते हो बताओ? एक शहर में हम देखते हैं कि बाज़ार होती है, बाज़ार के अलावा बहुत आ, मतलब लोग रहते हैं नॉर्मली, नॉर्मली सारी व्यवस्था होती है, सड़कें बनी होती हैं, बाग बगीचे होते हैं। एक नगर में तो यही सारी चीज़ें होती हैं ना। तो किले के अंदर ये सब कुछ था लाल किले के अंदर। तो अपने आप में ये खुद भी एक नगर था, छोटा रूप था। शाहजहानाबाद काफ़ी बड़ा था। तो यहाँ पे आपको ये समझ में आया। झरोखा समझो, नदी के सामने किले की पूर्वी दीवार पर, नदी के सामने किले की पूर्वी दीवार पर एक अति उत्कृष्ट नक्काशीदार संरचना निर्मित की गई थी। यहाँ जहाँ सम्राट प्रतिदिन बहुत सुबह लोगों को स्वयं दर्शन कराते थे, जो बड़े समूहों समूह में इकट्ठा होते थे। बहुत सुबह लोगों को जो बड़े समूह में इकट्ठा होते थे, स्वयं का दर्शन देने का रिवाज झरोखा दर्शन कहलाता था, जिसका बहुत महत्व था, क्योंकि इससे सम्राट अपनी प्रजा के सीधे संपर्क में आते थे, खासकर हिंदुओं के, जिससे उन्हें महान परिवार साम्राज्य से जोड़ा जा सके। कोई भी व्यक्ति चाहे वह कितना ही तुच्छ एवं निर्धन हो, इस रस्म में भाग ले सकता है था। यह रस्म दर्शन दर्शक गणों के दिल में ज़बरदस्त श्रद्धा एवं आदर की भावना से उत्पन्न करती थी। थोड़ा अभी मैं ट्रैवल करके आ रहा हूँ काफ़ी, इसलिए थोड़ा रीडिंग करने में थोड़ी प्रॉब्लम सी हो रही है, लंबा रीड नहीं कर पा रहा हूँ, थोड़ा सा कोऑपरेट करें। दोस्तों यहाँ पर समझिए कि ये जो शाहजहानाबाद था, ये जो किला था, इसमें हम देखते हैं कि झरोखा सिस्टम भी था। झरोखा बनाया गया था काफ़ी अच्छे से। झरोखा वो स्थान था, आप इसे छज्जा भी कह सकते हैं, जहाँ पर राजा आकर दर्शन दिया करता था। मतलब एक बार बस राजा, जैसे आज क्या होता है, हीरो वगैरह अपनी बिल्डिंग में, अपनी बिल्डिंग वगैरह में खड़े हो जाते हैं नॉर्मली हीरो वगैरह, तो लोग फैंस उनको देखते रहते हैं, चिल्लाते रहते हैं ना।
तो वैसे इतना तो चिल्लाहट नहीं होती थी वहाँ उस टाइम, लेकिन फिर भी जो लोग वो आम लोग होते थे वो राजा के दर्शन करते थे, ठीक है। राजा एक बार झरोखा के रूप में झरोखा पर खड़ा हो जाता था, एक बार दर्शन कराता था अपना सभी लोगों को। ये राजा के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद व्यवस्था थी, तो अच्छा लगता था राजा को करना, ताकि लोगों लोगों का भरोसा बना रहे, साथ में ही लोग उससे जुड़े रहें, ठीक है। ये सारी चीज़ें थीं। इसके अलावा नगर के महत्वपूर्ण स्थान तथा बाजार, इसे समझिए। नगर प्राचीर के लाहौरी द्वार को महलगढ़ी के लाहौरी द्वार से जोड़ने वाली सड़क सर्वाधिक महत्वपूर्ण थी। यह स्पष्ट है कि चांदनी चौक एक विशाल पैमाने पर वहीं फैला था, जहां मुगल महलों के सामने फूलों के बाग सुव्यवस्थित सड़क के दोनों किनारों पर पेड़ों की कतारें थीं तथा 1500 से ज़्यादा दुकानें थीं, जिन पर शहजादी जहाँ आरा एवं नवाब फतेहपुरी फतेहपुरी बेगम, जो शाहजहां के रानियों में से एक थी, का स्वामित्व था। देखिए दोस्तों, नगर के महत्वपूर्ण स्थान तथा बाजार, यहाँ कहने का मतलब है कि नगर में बाजार भी था, एक बहुत बड़ा बाजार जिसे हम चांदनी चौक के नाम से आज जानते हैं। तो ये पहले का स्थापित किया गया है। तो चांदनी चौक के रूप में एक बड़ा बाजार स्थापित किया गया था। 1500 से भी ज़्यादा दुकानें थी, जहाँ पर सड़कों के दोनों ओर पेड़ भी लगाए गए थे, दुकानें भी थी और शहजादी जहाँ आरा, नवाब की नवाब फतेहपुरी बेगम या जो दूसरी बेगमें थी वो वहाँ पर आती थी खरीदारी वगैरह करने। हालांकि जो स्वामित्व था बाजार का वो शहजादी जहाँ आरा के पास था और फतेहपुरी बेगम के पास था। स्वामित्व मतलब समझ रहे हैं कि किसको दुकान देनी है, बाजार व्यवस्था कैसी रखनी है, क्या चल रहा है, सब कुछ इनके हाथ में था। दरबारियों के महल तथा हवेलियाँ। सामाजिक पदानुक्रम में सम्राट के बाद का स्थान शासक वर्ग का होता था। वे अपने सभी विभागों में सभी शाही संस्थापन संस्थापनाओं एवं प्रतिष्ठानों के अनुकरण का प्रयास करते थे। हालांकि ये काफ़ी छोटे पैमाने पर होता था। देखिए दोस्तों, जो दरबारी और होते थे वो भी, उनका भी स्थान काफ़ी ऊपर था। देखो क्या होता है नॉर्मली, एक शासक वर्ग होता है जिसके द्वारा शासन चलाया जाता है। अब एक जो शासक वर्ग होता है इसमें सबसे ऊपर होता है राजा, जो सम्राट जिसे कह लो, नॉर्मली बादशाह कह लो उस टाइम पर, तो बादशाह हो गया, सम्राट हो गया, वो राजा हो गया। तो राजा तो भाई सब सब कुछ है ही, राजा का महल तो सबसे अच्छा हो गई। लेकिन जो दरबारी हैं, जो राजा के साथ काम करने वाले लोग हैं, जो आम लोग हैं राजा के साथ काम करने वाले, आम नहीं, आम तो है नहीं ये, ठीक है, राजा के साथ करने काम करने वाले जो दरबारी हैं, जो मंत्री हैं राजा वगैरह के, तो उनकी भी काफ़ी बड़ी बड़ी हवेलियाँ हुआ करती थी, महल हुआ करते थे। वो सारी चीज़ें राजा के डुप्लीकेट ही करते थे। मतलब यह है कि वो थोड़ा छोटे पैमाने पर करते थे, लेकिन करते थे। जैसे उनके लिए भी अपना, उनका भी कोई ख़ास कमरा हुआ करता था जहाँ पे वो मिलें किसी से, हर चीज़ हुआ करती थी, लेकिन राजा की तुलना में काफ़ी छोटा, ठीक है। ऐशो आराम इन्होंने दरबारियाँ, दरबारी भी राजा की तरह ही रखने का प्रयास करते थे अपने आप को। बड़े बड़े हम सुनते हैं जो बड़े बड़े सामंत थे वो भी अपने आप को राजा की तरह रखने की कोशिश करते थे, लेकिन थोड़ा छोटे पैमाने पर।
इनकी व्यवस्था भी की गई थी। शाहजहानाबाद के नगर परिदृश्य में शहजादों एवं प्रमुख दरबारियों के महल एवं हवेलियाँ प्रभावकारी थी। तो देखिए जो शाहजहानाबाद का नहर सॉरी नगर था, शहर था, इसमें जो शहजादे वगैरह थे, जो प्रमुख दरबारी थे, उनके भी महल काफ़ी अच्छे थे, प्रभावकारी थे, सुंदर थे। अब बाग को समझिए, बाग क्या था? सिंपल सी बात है, ये बाग की एक व्यवस्था आपने देखी होगी, चार बाग जिसे कहते हैं। यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे पानी बह रहा है, यहाँ पे पानी बह रहा है, या कई बार यह होता है एक सड़कें, ये सड़क जा रही है, ये सड़क जा रही है और चारों तरफ बा, बाग है। जैसे कि यहाँ पर बाग, यहाँ पर बाग है, बाग मतलब बगीचा, एक पार्क हो गया, और यहाँ पर एक पार्क हो गया, एक यहाँ पर पार्क हो गया। आप देखोगे ऐसा आपको दिखाई देगा, कई जगह पर आज भी दिखा, दिखाई दे सकता है आपको। इन्हें हम चार बाग की व्यवस्था कहते हैं। ये चार बाग स्थापित किए जाते थे, बीच में सड़कें या पानी जा, जाता रहता था। तो यही है यहाँ पर लिखा हुआ। दीवारों से घिरे क्षेत्र के बाहर भी नगरीय समूह देहात में कई मील तक फैले, फैले थे। जैसा कि बर्नियर हमें बताता है कि ये उपनगर भव्य बागों एवं खुले स्थानों द्वारा अलंकृत था। देखिए दोस्तों, ये जो शहर था, ये जो नगर था शाहजहानाबाद, ये काफ़ी फैला हुआ था। नगर, मुख्य नगर के बाद भी ये कई जो देहात वगैरह का एरिया था, आसपास का जो एरिया था, वहाँ तक फैला हुआ था। तो उपनगर भी स्थापित हो गए थे, छोटे नगर भी आसपास स्थापित हुए थे। तो वहाँ पे काफ़ी सुंदर सुंदर बाग भी, बागों की व्यवस्था भी की गई थी। इस्लामी परंपरा में नगरों की योजना एवं बनावट में इन बागों को महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त था, जिसे यहाँ मुगल शासकों द्वारा ज़्यादा प्रभावशाली रूप में प्रस्तुत किया गया। मुगल बाग आयताकार थे, जिनके प्रवेश द्वार ऊंची दीवारों से घिरे होते थे तथा जिन पर मीनारें बनी होती थी। चाहर बाग, चाहर बाग, ठीक है, चार बाग, चाहर बाग तेजी से बहने वाली चार नहरों द्वारा कटा हुआ था, जो इसे चार भागों में बांटते थे। इस युक्ति ने इसे चाहर बाग, चाहर बाग नाम दिया, ठीक है। सिंपल सी बात है कि जो जब मुगलों ने इस बाग वगैरह की व्यवस्था की तो काफ़ी प्रभावशाली रूप से उन्होंने बागों की, बाग बगीचों की व्यवस्था की थी। इसमें एक सबसे प्रमुख चीज़ थी चार बागों की व्यवस्था। कैसा था ये? जैसे कि मान लो ये एक पार्क है, ठीक है, ये एक पार्क है। अब इस पार्क, ये पूरा एक पार्क है, ठीक है। अब इस एक पार्क में गड्ढा करके हमने एक पानी की नहर निकाल दी, ठीक है, और यहाँ से भी ऊपर से एक नहर निकाल दी। तो ये कितने भाग, भागों में बढ़ गया? ये चार भागों में, भागों में बढ़ गया। एक भाग ये वाला, एक ये वाला, एक ये वाला और एक ये वाला। तो इसे कहते थे चार बाग व्यवस्था, जिसमें बीच में नहरें निकाल दी जाती थी, पानी चलता रहता था और ये एक बड़ी दीवार से घिरा होता था चारों तरफ से। तो हम शहर में ये व्यवस्था भी देखते हैं। तो यहाँ पे हमारा ख़त्म होता है। तो आपको यहाँ तक सारी बातें समझ में आई होंगी, उम्मीद कर रहा हूँ। देखो दोस्तों, आपको सारी बातें समझ में आ रही हैं। आप ये काम करना कि एक क्वेश्चन आपका कंफर्म में आएगा कि शाहजहानाबाद किस तरह से मुगलों की शाही विचारों को दर्शाता है, या किसी भी तरह का क्वेश्चन आएगा, आपको मैंने ऑलरेडी वीडियो बना के दी है Playlist, आप देखते रहिए, आपको सारी चीज़ें समझ में आएंगी। समझ में आ गया तो जो कुछ भी आया समझ में आप लिख कर आइए, आपने इतना कुछ याद कर लिया है।
आप याद हो गया है। अगर आपको 20% आप भूल भी जाते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, 80% याद रहेगा आपको पेपर में। तो उम्मीद करता हूँ सारी बातें आपको समझ में आ गई हैं। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, comment करके अपना फीडबैक जरूर दें। Thank you.